Subscribe कीजिए आपके अपने YouTube channel education for CBSE को और बेल आइकन को दबाइए ऐसे ही वीडियोस देखने के लिए। तो आ गए हैं आप। तो प्यारे बच्चों, आज हम लोग बात करने वाले हैं class7 geography का चैप्टर नंबर 9, जिसका नाम है लाइफ इन temperate grassland. ठीक प्यारे बच्चों, तो इस चैप्टर में हम लोग जानेंगे कि घास कितनी बड़ी हो सकती है। आपको क्या लगता है घास कितनी बड़ी हो सकती है? तो प्यारे बच्चों, आप लोग ये जानकर हैरानी होगी कि घास जो होती है यहाँ पे ग्रासलैंड में वो 2 मीटर से भी ऊपर तक की पाई जाती है, यानी कि 2 मीटर यार 2 मीटर कुछ होता है, इतनी लंबी लंबी घास जो जिसके सामने आदमी भी क्या पढ़ सकते हैं, छोटे पढ़ सकते हैं। नहीं कुछ ज़्यादा ही बोल दिया, खैर कोई बात नहीं, फिर भी यार 2 मीटर की घास जो होती है वो काफ़ी बड़ी होती है। ठीक है, तो प्यारे बच्चों इन्हीं सब चीज़ों के बारे में हम लोग पढ़ने वाले हैं। ठीक है, तो जो grassland होता है प्यारे बच्चों वो हमारे अर्थ का लगभग क्वार्टर हिस्सा बनाता है, यानी कि 1/4 आप लोग कह सकते हैं। ठीक है, अब प्यारे बच्चों जो grassland होता है वो क्या होता है, वो एरिया जहाँ पे ग्रास बहुत ही ज़्यादा होती है। ठीक प्यारे बच्चों, अब प्यारे बच्चों जो temperate grassland होता है नॉर्थ अमेरिका का, उसी को हम क्या कहते हैं, उसी को हम लोग कहते हैं प्रेरीज। क्या कहते हैं, प्रे-, प्रेरीज। ठीक प्यारे बच्चों, तो प्रेरीज क्या होता है, वो एरिया नॉर्थ अमेरिका का जहाँ पे temperate grassland पाई जाती है, उसे हम लोग क्या कहते हैं, प्रेरीज कहते हैं। और ये जो प्यारे बच्चों इलाका है, ये इलाका पूरी तरह से फ्लैट है और जेंटली स्लोपिंग है, यानी कि यार मतलब थोड़ा ढलान टाइप में है, ऐसे टाइप में है, पर एकदम से ऐसे नहीं है, मतलब कि मान लीजिए कि इतना दूर तक है, ठीक, तो ये ऐसे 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 ए, ऐसे है। ठीक है, तो मतलब बहुत कम ढलान, मतलब ढलान तो है पर बहुत धीमे धीमे है, ऐसा नहीं कि ऐसी वाली ढलान है, ऐसी वाली ढलान नहीं है। ठीक है, तो वहाँ ढलान कैसी, ऐसी वाली है, तो इसे हील या फिर स्लोपिंग एरिया भी कहा जाता है। ठीक है, और प्यारे बच्चों ये जो है ये हमें कहाँ देखने को मिलेगा, ये हमें देखने को मिलेगा नॉर्थ अमेरिका में, इसे हम लोग देखने को मिलेगा। अब प्यारे बच्चों हम लोग बात करते हैं कि यहाँ पे लाइफ कैसी होती है, यहाँ का वेजिटेशन कैसा होता है। ठीक है, इन्हीं सब चीज़ों के बारे में बात करने वाले हैं। लाइफ जानने से पहले क्या जान लें, क्लाइमेट जान लें। क्यों? अरे भैया क्लाइमेट ही नहीं पता होगा तो कैसे बताएंगे लाइफ कैसी है। अगर मान लीजिए क्लाइमेट गर्म है तो वहाँ की लाइफ कैसी रहेगी वो हम अंदाज़ा लगा सकते हैं कि वहाँ के लोग ऊनी कपड़ा कम पहनते हैं, सूती कपड़ा ज़्यादा पहनते हैं, कॉटन का ज़्यादा यूज होता है, वहाँ का हम लोग मार्केट का भी पता लगा सकते हैं। पर सोचिए यदि हमें क्लाइमेट ही ना पता हो तो क्या हम लोग लगा सकते हैं? नहीं नहीं नहीं। तो प्यारे बच्चों यहाँ पे जो क्लाइमेट होता है उसके बारे में हम लोग बात करने वाले हैं। तो ये कहाँ पे लोकेट है, ये हार्ट ऑफ द कॉन्टिनेंट में लोकेट है, यानी कि कॉन्टिनेंट के बीच में यहाँ पे लोकेट है। ठीक है, तो प्यारे बच्चों इससे क्या होता है, इससे जो क्लाइमेट होता है वो क्या होता है, वो एक्सट्रीम टेम्परेचर होता है, मतलब कि समर जो होती है यानी जो गर्मी होती है वो बहुत ज़्यादा गर्मी होती है, और जब ठंडी होती है तो बहुत ज़्यादा ठंडी भी होती है, यानी कि ठंडी भी ज़्यादा गर्मी भी ज़्यादा, तो सब कुछ क्या है ज़्यादा ज़्यादा। तो यहाँ के लोग भी कैसे रहेंगे, बहुत ज़्यादा सतर्क और बहुत अच्छे खासे तरीके से क्या करेंगे, अपने कपड़ों को पहनेंगे। ठीक, तो चलिए अब हम लोग उनके बारे में देखते हैं। किसके बारे में, लोगों के बारे में देखेंगे, कौन कौन से जानवर पाए जाते हैं, उन सभी चीज़ों के बारे में देखेंगे। देखिए प्यारे बच्चों, हम लोग किसके बारे में बात करेंगे, फ्लोरा एंड फाउना। तो यहाँ प्यारे बच्चों वाइल्ड, वाइल्ड लाइफ जो होती है वो काफ़ी वैरायटी में पाई जाती है, यानी कि ढेर सारे जानवर जैसे एलिफेंट, टाइगर, डियर, मंकी, ये सभी पाए जाते हैं। कहाँ पे? यहाँ पे पाए जाते हैं। ठीक है, समझ रहे हैं ना। तो प्यारे बच्चों यहाँ पे ये सभी लोग क्या होते हैं, ओहो लगता है गलत बोल दिया क्या, सॉरी प्यारे बच्चों फिगर मैंने गलत ले लिया था। देखिए ये वाला फिगर है हम लोग का, मैं भी कहा ये कैसा क्लाइमेट आ गया। ठीक है प्यारे बच्चों, तो माफ़ कीजिएगा। देखिए यहाँ प्यारे बच्चों अब हम लोग किसके बारे में बात करेंगे, फ्लोरा एंड फाउना के। तो प्यारे बच्चों जो grassland में फ्लोना, फ्लोरा एंड फाउना होता है वहाँ पे जो ट्री होती है वो लगभग हर जगह नहीं होते हैं, मतलब कि जहाँ जहाँ पे वाटर अवेलेबल है वहीं पे खाली ट्री क्या होते हैं, होते हैं, और जगह पे ट्री क्या होते हैं, नहीं होते, यानी कि ट्री बहुत ही कम होते हैं। और यहाँ पे जो लैंड होती है वो किसके लिए फर्टाइल होती है, इसलिए वहाँ पे फार्मिंग भी कर ली जाती है। यानी कि यहाँ पे पहली बात वाटर है, दूसरी बात लैंड भी फर्टाइल है, तो यहाँ प्यारे बच्चों फार्मिंग भी हो जाती है और सभी लोग क्या करते हैं यहाँ पे फार्मिंग भी काफ़ी अच्छी कर लेते हैं। ठीक है, फिर प्यारे बच्चों क्या होता है, ये जो एरिया होता है प्यारे बच्चों यहाँ पे कैटल रेयरिंग बहुत अच्छा होता है। क्यों? क्योंकि यार घास यदि हमें कैटल को रियर करना है तो उसे क्या चाहिए, ग्रास चाहिए। ग्रास के लिए grassland सबसे अच्छा है भाई। ठीक है, तो प्यारे बच्चों यहाँ पे जो लार्ज कैटल फार्म होता है उसे क्या कहते हैं, रैंचेज, जिसे कौन देखता है, काउ बॉय। काउ बॉय नाम के कुछ लोग रहते हैं, वो लोग क्या करते हैं, रैंचेज को देखते हैं। रैंचेज क्या होते हैं, जब ढेर अमाउंट में, मतलब कि लार्ज अमाउंट में हम लोग जानवरों को पालते हैं तो उसे क्या कहते हैं, रैंचेज कहते हैं। ठीक प्यारे बच्चों, और यहाँ पे बीसन और अमेरिकन बफलो ये सब कॉमन एनिमल रहते हैं। अब प्यारे बच्चों बात करते हैं पीपल के बारे में। तो ये जो रीजन है यहाँ पीपल जो होते हैं वो बहुत ही हार्ड वर्किंग होते हैं, यहाँ पे काफ़ी खेती होती करते हैं यहाँ के लोग, और इसी के साथ साथ अपना अनाज भी उगाते हैं और हाई वैल्यू से इनकम भी करते हैं, यानी कि अच्छा खासा पैसा भी कमाते हैं। ठीक प्यारे बच्चों, और इसी के साथ साथ क्या होता है प्यारे बच्चों, यहाँ के जितने भी लोग होते हैं वो लोग एडवांस टेक्नोलॉजी का यूज़ करते हैं, किसके लिए, फार्मिंग के लिए करते हैं। ठीक है, तो ओवरऑल क्या, ओवरऑल यहाँ के लोग प्यारे बच्चे जो हैं बहुत मेहनती हैं। ठीक है, अब हम लोग किसके बारे में बात करेंगे, अब हम लोग बात करेंगे प्यारे बच्चों वेल्ड के बारे में। ठीक है, तो यदि आप लोग यहाँ तक आ चुके हैं तो हमारे चैनल को Subscribe कर लीजिए। अब हम पार्ट टू में बात करेंगे किसके बारे में, वेल्ड के बारे में बात करेंगे। तो चलिए इसे स्टार्ट करते हैं, Subscribe कर लीजिएगा। वेल्ड, तो प्यारे बच्चों वेल्ड क्या होता है, वेल्ड प्यारे बच्चों होता है कि साउथ अफ्रीका का जो temperate grassland होता है उसे हम लोग क्या कहते हैं, वेल्ड कहते हैं। और प्यारे जैसे, जैसे कि और वो, वो क्या था, वो किसका टेम्परे-, temperate grassland प्यारे बच्चों यदि साउथ अमेरिका का हो तो क्या कहेंगे, पेरियस। ठीक, यानी क्या बोला था मैंने, प्रेसिस कहेंगे। ठीक, और यदि प्यारे बच्चों यहाँ का हो, साउथ अफ्रीका का हो तो क्या कहेंगे, वेल्ड्स कहेंगे, ठीक है, समझ में आया। तो प्यारे बच्चों, और इनकी जो हाइट होती है यानी प्लेट्यू की, उस वो कहाँ से कहाँ तक होती है, 600 से 1100 मीटर तक की होती है। किसकी हाइट, इनकी हाइट होती है। और प्यारे बच्चों इसी के साथ साथ ये कहाँ पे लोकेट है, ये यहाँ पे एकदम निचले वाले पार्ट में क्या है, लोकेट है, ठीक है ना। देख लीजिए इस कलर से क्या लोकेट किया गया है, वेल्ड्स को दिखाया गया है। तो ये सब जितने कलर के हैं ये सब क्या है, वेल्ड्स ही तो हैं, ठीक है। तो प्यारे बच्चों ये सब क्या है, वेल्ड है। अब बात कर लेते हैं इसके क्लाइमेट के बारे में। जो प्यारे बच्चों यहाँ क्लाइमेट होता है वो कि वो इंडियन ओशियन की वजह से मिल्ड होता है, यानी कि ठंडी जो होती है वो क्या होती है, कोल्ड एंड ड्राई होती है, और टेम्परेचर जो होता है वो 5 से 10 डिग्री सेल्सियस तक चला जाता है। जबकि जुलाई जो होती है वो कोल्डेस्ट मंथ होता है। ओहो, यहाँ पे जुलाई हॉटेस्ट मंथ होता है, यहाँ पे कोल्डेस्ट मंथ है। हाँ, तो कभी-कभी कहीं-कहीं ठंडी, कहीं-कहीं गर्मी, ठीक है। तो समर जो होते हैं वो बहुत ही छोटे टाइम के पीरियड के लिए होती हैं और काफ़ी गर्म होती हैं, ठीक है। समझ में आ रहा है कि नहीं, समझ रहे हैं ना। तो प्यारे बच्चों इस तरह का यहाँ पे क्या है, पूरा माहौल बना हुआ है। क्लाइमेट के बारे में अब हम लोग देख लिया। अब हम लोग देखेंगे कि यार यहाँ के जो लोग रहते हैं वो कैसे रहते हैं, कैसे अपना मतलब फ्लोरा एंड फाउना भी रहता है। यहाँ प्यारे बच्चों जो होता है सबसे ज़्यादा माइनिंग होता है, और इसी के साथ साथ सबसे ज़्यादा यहाँ पे लोग किस पे फोकस करते हैं, कैटल रियरिंग पे, यानी कि जानवर को पालते हैं और माइनिंग करते हैं, ठीक है। पहले बात कर लेते हैं फ्लोरा एंड फाउना की। सॉरी भूल गया था यार, कितनी गलती हो रही है आज। तो प्यारे बच्चों जो वेजिटेशन होता है यहाँ पे वो क्या होता है, पूरी तरह से स्पार्स होता है, फैला हुआ होता है, और यहाँ पे जो ग्रास होती है वो क्या करती है, लैंडस्केप को डोमिनेट करती हैं। इसी वजह से प्यारे बच्चों इन्हीं सब रीजन की वजह से यहाँ पे लॉयन, लियोपार्ड, चीता और कुड्डू नाम के जो सभी जानवर हैं वो क्या होते हैं, पाए जाते हैं, ठीक प्यारे बच्चों। तो यहाँ grassland कैसी, जो grassland का एरिया होता है प्यारे बच्चों, यहाँ पे आप लोगों ने देखा होगा कि क्लाइमेट एक तरह से पूरा मॉडरेट रहता है, यानी ठंडी और गर्मी दोनों रहती है, ठीक है। तो दोनों जब रहता है तो एनिमल भी दोनों ही रहेंगे। तो यहाँ पे एनिमल भी क्या होते हैं, काफ़ी अच्छे अमाउंट में पाए जाते हैं, ठीक है। तो यानी कि यहाँ का फ्लोरा एंड फाउना भी काफ़ी अच्छा खासा है, ठीक प्यारे बच्चों। अब प्यारे बच्चों देखिए जो पीपल होते हैं वो क्या करते हैं, यहाँ की ज़मीन तो ज़्यादा फर्टाइल तो होती नहीं है, मतलब कि यहाँ की जो ज़मीन होती है वो ज़्यादा उपजाऊ नहीं होती है, इसलिए यहाँ के लोग क्या करते हैं, या तो कैटल रियरिंग करते हैं या तो क्या करते हैं, माइनिंग का काम करते हैं। जैसा कि आपको दिखाई दे रहा है कि डायमंड माइन है भाई, एक भी डायमंड मिल जाएगा तब तो समझ रहे हैं ना। तो ये क्या है, ये है प्यारे बच्चों डायमंड माइन। तो यहाँ पे हमें क्या मिलता है, यहाँ पे हमें मिलता है डायमंड, ठीक है। तो डायमंड माइन है जैसा कि आप लोग देख सकते हैं। तो इसी तरह से प्यारे बच्चों यहाँ पे क्या होता है, माइनिंग होता है, कैटल रियरिंग होता है। क्यों होता है, क्योंकि यहाँ की लैंड ज़्यादा फर्टाइल नहीं होती है और भेड़ों को यहाँ पे बहुत ही ज़्यादा पाला जाता है। और यदि कहीं कहीं पे लैंड फर्टाइल भी हो जाती है तो वहाँ पे कैश क्रॉप, यानी कि ऐसे क्रॉप जो हमें पैसा दें, जिन्हें हम लोग कॉमर्शियल क्रॉप भी कहते हैं, वो क्या किए जाते हैं, उगाए जाते हैं, ठीक है। तो मुझे उम्मीद आप लोग समझ में आया होगा। यदि आया तो प्लीज़ हमारे चैनल को Subscribe कर दीजिए, बिल्कुल फ्री है। तो मुझे उम्मीद अब तक आप लोग कर दिए होंगे, यदि नहीं किया तो प्लीज़ कर दीजिए, बिल्कुल ही फ्री है, कोई भी कॉस्ट लगने वाला नहीं है, तो प्लीज़ Subscribe कर दीजिए, ठीक है। तो मुझे उम्मीद अब तक आप लोग कर दिए होंगे। तो नीचे प्यारे बच्चों डिस्क्रिप्शन में एक लिंक दिया गया है, वहाँ पे फटाफट से विजिट करें, वहाँ पे आपको सभी चैप्टर के ऐसे ही डिटेल में एक्सप्लेनेशन मिल जाएंगे, ठीक है। तो फटाफट से विजिट कीजिए, देर किस बात की। Thank you, जय हिंद, जय भारत, मिलते हैं अगले वीडियो में।